आज जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 हटाया जा चुका है। राम जन्मभूमि का सैकड़ों वर्षों से चला आ रहा विवाद समाप्त हो चुका है। तीन तलाक के खिलाफ कानून बन चुका है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आज एक सच्चाई है। वैसे देश में एक सोच ये भी थी कि आतंकी हमला होने पर चुप बैठ जाओ। अब आप सर्जिकल स्ट्राइक भी देखते हैं, एयर स्ट्राइक भी। साथियों, हमारी सरकार युवाओं के साथ है, युवा हौसलों, युवा सपनों के साथ है। आपकी सफलता सशक्त, सक्षम और समृद्ध भारत के संकल्प को भी सिद्ध करेगी। और हाँ, आज के इस अवसर पर एक आग्रह भी मैं आपसे करना चाहता हूं, और मैं आपसे इसलिए करता हूं क्योंकि मेरा आप पर भरोसा है। मैं आपसे के नेतृत्व में देश को इसमें सफल करने के लिए आपसे विशेष आग्रह करता हूं। और विवेकानंद जयंती पर तो ये संकल्प अपना दायित्व बन जाता है। आप सब जानते हैं, वर्ष 2022 तक, जो कि हमारी आजादी के 75 साल है, देश के आजादी के दीवानों ने समृद्ध भारत के सपने संजोए थे और अपनी जवानी देश के लिए आहुत कर दी थी। उन महापुरुषों के सपनों को पूरा करने के लिए अनेक प्रकार के काम हमने करने हैं। उसमें से एक काम के लिए मैं आज आपसे आग्रह करता हूं, युवकों से आग्रह करता हूं, आपके माध्यम से पूरे देश में आंदोलन चले, इस अपेक्षा आग्रह करता हूं। क्या हम 2022 तक, बाकी आगे क्या करना देखेंगे, 2022 तक जितना संभव हो सके लोकल प्रोडक्ट्स ही खरीदें। ऐसा करके आप जाने अनजाने अपने किसी युवा साथी की ही मदद करेंगे। आप अपने लक्ष्यों में सफल हो, अपने जीवन में सफल हो, इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं।